हलो स्टुडेंट्स आज हम क्लास 12 का चेप्टर नुबर 6 पढ़ेंगे यह इसका पार्ट फिफ्थ है रिमेनिंग पार्ट की लिंक्स दिस्क्रिप्शन में गिवन है आवाज आकर के देख सकते है इस वीडियो का लर्निंग कॉंसेप्ट है सबसे पहले कॉंसे कहता है वो समझता है there are some materials of which the opening and closing stock are mentioned in the question and also the payment made in the respect of such material is shown on the credit side of the resident payment account कुछ materials ऐसे होते हैं जिनको opening and closing stock आपको कोशन में गिवन होता है साथ साथ उन materials की जो payment है वो भी आपको resident payment account के credit side में गिवन होती है इनके एक्जामपल है statuary, sports material, postage, food stuff, medicine etc these are known as consumer goods consumer goods का formula होता है opening stock plus total purchase minus closing stock पर करीबर question में आपको total purchase given नहीं होता है अगर आपको total purchase given नहीं होता है तो आप creditors account बना करके purchase को calculate कर सकते हैं creators आपके liability होता है इसलिए इसका opening balance credit side में आएगा buy balance bd और closing balance debit side में आएगा to balance cd अगर आप creditors को payment देते हैं तो उसे debit side में लेखेंगे to bank question में आपको opening balance, closing balance और amount paid to creditors given होगा जब यह तीनों आपको given होता है तो दोनों sites को बराबर करने के लिए balancing figure में आपका purchase आता है जो credit side में लेखता है buy purchase इस तरह आप purchase को find out कर सकते हैं और formula बट करके consumer goods निकाल सकते हैं तुक्सका question देखते हैं यह question मतीन है how will you deal with the following items while preparing the final accounts of a SH club question में आपको stock of station given है opening है 4,000 and closing at 3,000 and आपको creditors के opening closing figure given है creditors opening at 7,200 and closing at 5,400 also amount paid for stationery during the year 25,000 is given in the question आपको question के अंदर इन सम इतम से use करके final accounts में शो करना है सबसे पहले हम NPO के final accounts के format बना लेते हैं सबसे पहले बने का income expenditure account for the year and date 31st March 2021 then next आप balance sheet बनाएंगे क्योंकि कोशन में final accounts के बारे में क्या रखा है आप opening and closing stock दोना balance sheet में शो करेंगे आप फर्स बेंशी आपी closing balance sheet है and second आपकी opening balance sheet है और नायच्सने में इस आपको निकालते हैं यहां पर ओपनिंग इस टॉक आपका 4000 एंड ट्री तॉक्ट आपको पर्चेस गिवन नहीं है जब पर्चेस गिवन नहीं होती तो आप प्रेटर से कॉड़ाते हैं को प्रेटर के ओपनिंग लिए गिवन एड गेटर के ओपनिंग है के विवन एड इंड यहां पर क्रेटर की डेटर ज्याता है इसलिए क्रेटर में आपका बैलेंस इंविघर में आएगा उससे आप पर्चेस लिखेंगे जिसका माउंट है 23,200 इस 23,200 को आप फार्वले एंपुट करेंगे जिससे आपका स्टेश्री कंज्यूम्ड आएगा 24,200 अब हम इस वरकी नोटी है से कौन-कौन सी जीजे फानल अकांट में आगी उन्हें हम पुट करेंगे तब से पहले स्टेश्री कंज्यूम आएगा आपका 24,200 इंकम एक्स्पिंजर के डेविट साइड में आप लिखेंगे टू स्टेश्री कंज्यूम्ड तब से पहले स्टेश्री कंज्यूम्ड इंकम आप बैलन्स को बट करेंगे आपका ओपनिंग स्टोक और ओपनिंग बैलन्स ऑप्रेटर्स बैलन्स शीट में आगा इस तोक आपके लिए एस यह साइट है इसलिए आप एसे साइट पर लिखेंगे इस टोक आपके लिए लिखेंगे आपका क्लोजिंग स्टॉक है थी थाउजन और क्लोजिंग क्रेडिटर्स हैं 5400 और यहां को कुश्चन कंप्लीट होता है थैंक यू गाइस पूर वाचिंग इस वीडियो अगर आपके वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए पर मोर वीडियो सब्सक्राइब मैं चैनल सक्सेशीट आप इस चैप्टर के नोट जाउनलोड कर सकते हैं जिनका पीडियाव लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन ह आप मैं फेस्टू के इंस्टाग्राम पर फालोग कर सकते हैं और कॉस्चन क्वाईरी अन अपडेट्स के लिए एंड क्लिक आउन बैल आइकन फो डेली अपडेट्स थैंक यू